नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Krishna Academy के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है KRISHNA MISHRA। दोस्तों, हम लोग भारतीय संविधान पढ़ रहे थे और ये भारतीय संविधान हम लोग चैप्टर वाइज शुरू किया है, मतलब एकदम जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे और पूरा पॉलिटी हम लोग इस खत्म करेंगे एक एक चैप्टर करते हुए, ठीक है। जिसमें हम लोग पढ़ रहे थे भारतीय संविधान की अनुसूचियां और पिछले वाले वीडियो में हमने छह अनुसूची पढ़ ली है। पहली अनुसूची किससे संबंधित है? तो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है। वर्तमान में कितने राज्य हैं, पहले हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। तो वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। दूसरी अनुसूची किससे संबंधित है? तो दूसरी अनुसूची वेतन, भत्ता और पेंशन से संबंधित है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि दूसरी अनुसूची में किसके वेतन और भत्ता और पेंशन की बात नहीं की गई है, तो भारत के प्रधानमंत्री और राज्यों के मुख्यमंत्री जो होते हैं उनका जो पेंशन, पेंशन भत्ता और वेतन होता है वह अनुसूची 2 से संबंधित नहीं है। अब पीसीएस में यहीं से क्वेश्चन आपसे उठा के पूछा गया है, वीडियो में भी एक बार एग्जाम में एक बार एक क्वेश्चन आया गया है, ठीक है। तीसरी अनुसूची किससे संबंधित है? तो तीसरी अनुसूची शपथ से संबंधित है, ठीक है। यानी जितने भी लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और जितने भी लोग होते हैं उन सभी का, यहां तक कि प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का भी शपथ आपका अनुसूची तीस, 3 से संबंधित है। लेकिन किसका शपथ अनुसूची 3 से संबंधित नहीं है? तो राष्ट्रपति का शपथ नहीं है, राज्यपाल का शपथ नहीं है, ठीक है। और राज्यों के जो राज्यपाल होते हैं उनका भी जो शपथ है वो किससे संबंधित नहीं है, मतलब, अ, आपकी अनुसूची 3 से संबंधित नहीं है। उसी तरीके से उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का जो भी जो शपथ है वह भी किससे संबंधित नहीं, तो अनुसूची 3 से संबंधित नहीं है। ये एक नोट था जिसको आपने नोट कर लिया होगा। तो इतनी चीजें आप आपको क्लियर हो गई। चौथी अनुसूची किससे संबंधित है? तो चौथी अनुसूची राज्य, राज्यसभा सीटों से संबंधित है, ठीक है। यानी राज्यसभा में कितनी सीटें होंगी, कितनी सीटें नहीं होंगी, इसका संबंध किससे है? तो अनुसूची 4 से है, ठीक है। और वर्तमान में सबसे ज्यादा राज्यसभा सीट कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है। कितना है? तो 31 है, ठीक। उसी तरीके से पांचवी अनुसूची किससे संबंधित है? तो पांचवी अनुसूची अनुसूचित जाति और अनुसूचित जाति जनजाति के क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है, ठीक। और छठी अनुसूची किससे संबंधित है? तो छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातियों का क्षेत्र को कुछ विशेष रियायत दी गई है, इससे संबंधित है। तो ये कल हम लोगों के वीडियो में कंप्लीट पढ़ लिया था कि कौन सी अनुसूची किससे संबंधित है। अब हम लोग चलेंगे इससे आगे, यानी कि सातवीं अनुसूची, ठीक है। और सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो सातवीं अनुसूची सूचीय से संबंधित है, यानी राज्यों की जो कार्य प्रणाली है उसके बंटवारे से संबंधित है, ठीक है। और कुछ कितने प्रकार की सूचियां होती हैं? तो तीन प्रकार की सूचियां होती हैं। कौन कौन सी? तो संघ सूची होता है, राज्य सूची होता है और समवर्ती सूची होता है। ठीक, राज्य सूची, संघ सूची क्या कहलाता है? तो संघ सूची में वो वो विषय आते हैं जिस पर केवल जिस पर केवल कानून बनाने का अधिकार भारत की संसद को या केंद्र सरकार को होता है। ठीक है, और वर्तमान में संघ सूची में कितने विषय हैं? तो वर्तमान में संघ सूची में 100 विषय हैं। ठीक है, पहले संतानवे थे, इसमें तीन ऐड किया गया है, तो संतानवे और तीन कितना हो जाएगा? तो 100 हो जाएगा। ठीक है, यानी कि वर्तमान में संघ सूची में आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि संघ सूची में विषयों की संख्या कितनी है, तो 100 है। पहले कितनी थी? तो पहले संतानवे थी। ठीक, उसी तरीके से दूसरा है राज्य सूची। राज्य सूची में कौन बन, कानून बनाता है? तो राज्य सूची में राज्य की सरकारें कानून बनाती हैं, यानी कि विधानसभा कानून बनाता है। ठीक है, और, और इसमें कितने विषय हैं? तो इसमें छाछठ विषय थे मूल में। ठीक, लेकिन इसमें से पांच कम कर दिया गया, यानी छाछठ में से पांच कम कर दिया, तो वर्तमान में इस समय इकसठ विषय हैं। यानी अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि वर्तमान में राज्य सूची के विषय में कुल कितने, राज्य सूची में कुल कितने विषय हैं, तो आप बताएंगे इकसठ है। पहले कितना था? तो पहले छाछठ था, यानी पहले छाछठ था जिसमें से पांच को कम कर दिया गया, पांच अनुसूचियों को कम करके, पांच विषयों को कम करके क्या कर दिया गया है, अब इकसठ कर दिया गया है। अब आते हैं समवर्ती सूची। ठीक है, तो समवर्ती सूची में क्या होती है? तो समवर्ती सूची में राज्य और केंद्र दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन अगर राज्य और केंद्र के कानून में अगर विवाद हो जाए, राज्य और केंद्र के कानून में विवाद हो जाए, तो उसका, उस पे, उस, उसमें किसका कानून मान्य होगा? तो केंद्र सरकार का कानून मान्य होगा जब दोनों कानून में विवाद होगा। मान लीजिए राज्य सूची भी समवर्ती सूची के विषय में कोई कानून बनाती है और केंद्र सरकार भी कोई कानून बनाती है, लेकिन उन दोनों कानूनों में अगर कोई क्लैश हो जाता है तो कानून किसका मान्य होगा? तो केंद्र सरकार, यानी जो संसद के द्वारा जो कानून बनाया गया है वही मान्य होगा। यह है समवर्ती सूची। ठीक है, समवर्ती सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं? तो समवर्ती सूची में वर्तमान में बावन विषय हैं। इन सबको याद कर लेना है दोस्तों, एकदम मैंने की पॉइंट में लिखवाया है, लेकिन मैं इसका एक्सप्लेन कर रहा हूं। ठीक है, तो इसको आप आराम से एक जगह नोट कर लीजिएगा ताकि बार बार पढ़ने की जरूरत न पड़े। तो समवर्ती सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं? तो आप बताएंगे बावन है। पहले कितने थे? तो पहले सैंतालीस थे। जो राज्य सूची में पांच विषय कम कर किए गए थे ना, वो समवर्ती सूची में पांच विषय जोड़ दिया गया है। किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा ये पांचों विषय समवर्ती सूची में जोड़ दिए गए, जिससे अब वर्तमान में कितना विषय हो गया है? तो बावन विषय हो गया है। इतनी चीजें आप याद रखेंगे। ठीक, और कुछ विशेष मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे नोट करके, तो इसको भी देख लीजिए। तो भारत के संघात्मक व्यवस्था में शक्तियों का विभाजन करने की बात की गई है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि भारत के संघात्मक व्यवस्था में शक्तियों के विभाजन करने की बात किस अनुसूची में की गई है? तो अनुसूची 7 में की गई है, ठीक है। और अनुसूची 7 किससे संबंधित है? तो अनुसूचित सात, सात जो है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची से संबंधित है, ठीक है। इसलिए इसको 3 सूचियों में विभाजित किया गया है, ठीक। अवशिष्ट विषय उन्हें बोला जाता है जो किसी विषय में शामिल नहीं होते, और अवशिष्ट विषय किस आर्टिकल से संबंधित है ये आपको कमेंट करके बताना है। बाकी जब मैं अवशिष्ट विषय आपको पढ़ाऊंगा कि क्या-क्या होती है तो वो वहां पे मैं आपको बताऊंगा। यानी अवशिष्ट विषय उन्हें कहते हैं जो इन तीनों विषयों में शामिल नहीं है, यानी कि जो संघ सूची में शामिल नहीं है, जो राज्य सूची में शामिल नहीं है और जो समवर्ती सूची में शामिल जो विषय नहीं है उसको किसमें डाला गया है? तो उसको अवशिष्ट विषय में डाला गया है। और इन अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार किसका है? तो संघ सरकार या केंद्र सरकार का है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अवशिष्ट विषय पर, अवशिष्ट विषय पर कानून बनाने का अधिकार किसे है? तो आप बताएंगे केंद्र सरकार या भारत की संसद को है, ठीक। अब देखते हैं संघ सूचियों में कुछ, कुछ विषय आते हैं, मेन मेन विषय उसको याद कर लीजिएगा क्योंकि यहां से क्वेश्चन पूछा गया है। vdo के एग्जाम में पूछा गया था कि नागरिकता, नागरिकता किस सूची का विषय है? संघ सूची, समवर्ती सूची, अवशिष्ट सूची या राज्य सूची। तो आप बताएंगे जो ये जो नागरिकता है, जो एनआरसी अभी विवाद आपने सुना होगा, एनआरसी, एनआरसी का बहुत सारा विवाद हुआ, तो एनआरसी पे कानून कौन बनाया था? एनआरसी पे कानून लोकसभा और राज्यसभा से पारित हुआ था। इसीलिए नागरिकता किसका विषय है? नागरिकता संघ सूची का विषय है। और वर्तमान में संघ सूची में कितने विषय हैं? तो 100 विषय थे। पहले कितने थे? तो संतानवे थे, इसमें 3 को ऐड किया गया है। एक एक स्टेप को मैं बता रहा हूं, इसको अगर आपने पूरा वीडियो कंप्लीट देख लिया, ये जो पॉलिटी की जो सीरीज चल रही है आपकी, अगर इसको पूरा देख लिया, यकीन मानिए पॉलिटी में आपका कोई भी डर, कोई भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा, ठीक है। तो नागरिकता किस विषय का सूची है? तो, आ, संघ सूची का विषय है। उसी तरीके से रक्षा, रक्षा के अंतर्गत जितने भी, जितने भी चीजें आती है, जैसे रॉ हो गया, आईबी हो गया, इंटेलिजेंस ब्यूरो हो गया, रॉ हो गया, ठीक, और विदेश नीति हो गया, रेलवे, रेलवे भी किसका विषय है? तो संघ सूची का विषय है। उसी तरीके से परमाणु ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा यानी, यानी जो इसरो, इसरो में जो खोज होते हैं वो किसका विषय है? तो संघ सूची का विषय है। जनगणना, ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा गया है, पूछा गया है आपका किसी ना किसी एग्जाम में पूछा है, शायद kvs या कुछ में पूछा गया है कि जनगणना निम्न में से किसका विषय है? तो जनगणना भी आपका संघ सूची का विषय है, क्योंकि देखिए अभी, अभी 2021 की जनगणना पूरी हो गई है, अब दो हजार, अब नया जनगणना होने वाला है, तो ये जनगणना कौन करवाता है? तो भारत सरकार करवाता है। इसलिए जनगणना किसका विषय है? तो संघ सूची का विषय है।
युद्ध एवं शांति, युद्ध एवं शांति भी किसका विषय है? तो संघ सूची का विषय है। सभी बैंक, जितने भी आपके बैंक बैंकिंग प्रणाली है वो सभी किसका विषय है? तो वो भी संघ सूची का विषय, चाहे वो आपका प्राइवेट हो चाहे वो सरकारी हो, सभी आपके संघ सूची के विषय के अंदर आते हैं। लेकिन कोऑपरेटिव बैंक, जो सहकारी बैंक होते हैं उनको छोड़कर, यानी सहकारी बैंक आपका संघ सूची का विषय नहीं है। तो आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा? आपसे क्वेश्चन आपको फंसाने के लिए, हालांकि छोटे मोटे एग्जाम में तो नहीं पूछेगा, लेकिन पीसीएस जैसे एग्जाम में पूछा गया एक बार कि संघ बैंक, सहकारी बैंक, सहकारी बैंक निम्न में से किसका विषय है? तो उसमें ऑप्शन दिया था संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, इनमें से कोई नहीं। तो कोऑपरेटिव जो बैंक है वह संघ सूची का विषय नहीं है। ठीक उसी तरीके से शेयर बाजार, शेयर बाजार भी आपका किसका विषय है? तो संघ सूची का विषय है। खनन और मुद्रा, खनन और मुद्रा, नोट कौन छापता है? नोट भारत सरकार छापती है। ठीक है, तो ये ये भी किसके विषय है? तो संघ सूची के विषय हैं। और आयकर, निगम कर और डाक कर, ये सब भी किस, किसके विषय हैं? तो संघ सूची के विषय हैं। यानी इतने विषयों को आपको याद रखना है, एकदम मुंहजबानी याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसलिए मैंने ये सब आपको नोट किया गया है। ठीक है, अब आते हैं राज्य सूची। राज्य सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं? तो इकसठ विषय थे। पहले कितने थे? तो छाछठ थे, जिसमें से पांच को कम करके समवर्ती सूची में जोड़ दिया गया है। अब देखते हैं राज्य सूची के विषय के अंतर्गत कौन कौन आता है। तो कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था यानी कि पुलिस किसका भाग है? तो राज्य सूची का भाग है। यानी आप देखते हैं ना, उत्तर प्रदेश पुलिस वैकेंसी आती है तो क्या लिखता है? Uttar Pradesh police, Haryana police, Bihar police. तो ये पुलिस क्या है? तो पुलिस राज्य सूची का विषय है। लोक व्यवस्था, लोक व्यवस्था यानी जितने भी पीसीएस अधिकारी होते हैं, जैसे कि डी एसडीएम एसडीएम, तो देखते हैं ना कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, बिहार लोक सेवा आयोग, हरियाणा लोक सेवा आयोग, तो ये लोक व्यवस्था किससे संबंधित है? तो याद रखेंगे दोस्तों, ये लोक सेवा जो है राज्य सूची का व्यवस्था, राज्य सूची का विषय है। उसी तरीके से भूमि और भूमि कर, जो लैंड टैक्स होता है ना, ये सब किसके विषय है? तो राज्य सूची का विषय है। कृषि एवं सिंचाई, कृषि एवं सिंचाई किसका विषय है? तो राज्य सूची का विषय। जब कृषि पे कानून बनाई थी गवर्नमेंट ने, तो इसका बहुत सारा विवाद हुआ था। क्यों? और ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा था कि कृषि तो राज्य सूची का विषय है, तो केंद्र सरकार कानून क्यों नहीं बना सकती, केंद्र सरकार कानून नहीं बना सकती। हालांकि इसमें क्या होता है ना कि राज्य सूची के विषय पे भी केंद्र सरकार कानून बना सकती है। कब बना सकती है? जब राष्ट्र हित में कोई बात करनी हो। इसलिए कृषि, कृषि कानून केंद्र सरकार ने लाया था। अल्कोहल, अल्कोहल यानी कि जो शराब होता है वो भी किस सूची का विषय है? तो वो भी आपका राज्य सूची का विषय है। देखते नहीं है आप, अगर अलग अलग स्टेट में अल्कोहल पे अलग अलग वैट लगता है, यानी अलग अलग कर लगता है, दिल्ली में अलग है, उत्तर प्रदेश में अलग है, तो इस तरीके से। तो आपका अल्कोहल भी किसका विषय है? तो राज्य सूची का विषय है। एक एक चीज जो मैं लिखवा रहा हूं दोस्तों, इसको एक एक चीज नोट बना के आपको एकदम रट जाना है, एकदम रट जाना है, ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हो। ठीक, उसी तरीके से बाजार एवं मेले किसका विषय है? तो बाजार और मेले भी आपका राज्य सूची का विषय है। वहीं अगर मैं आपसे पूछूं जुआ और सट्टेबाजी, तो जुआ और सट्टेबाजी भी आपका राज्य सूची का विषय है। दिवाली अभी बीती है, दिवाली में खूब लोग जुआ खेलते हैं, शुभ माना जाता है, तो इसीलिए क्या है, जुआ और सट्टेबाजी किससे संबंधित है? तो राज्य सूची का विषय है। पशुपालन भी राज्य सूची का विषय है, मत्स्य पालन भी राज्य सूची का विषय है। उसी तरीके से स्थानीय सरकार, अब स्थानीय सरकार में कौन कौन सा है? तो आपका पंचायत है और नगर पालिका, ये सभी स्थानीय सरकार से संबंधित है। तो स्थानीय सरकार किससे संबंधित है? तो ये भी राज्य सूची का विषय है। लोक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, लोक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता किसका विषय है? तो ये भी राज्य सूची का विषय है। इतनी चीजें आपको याद रखना है, ठीक है। यहां से क्वेश्चन आपसे खूब पूछा जाता है और आप लोग अक्सर क्या करते हैं, इसको याद नहीं करते, तो यहां से क्वेश्चन आपके गलत हो जाते हैं, इसलिए आपको एकदम रट जाना है एक एक चीज को, ठीक है। उसी तरीके से अब आते हैं समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं? तो समवर्ती सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं दोस्तों? तो समवर्ती सूची में वर्तमान में आपके <clears throat> कितने विषय हैं? तो बावन विषय हैं। यहां पे ध्यान दीजिएगा, वर्तमान में बावन विषय हैं, ठीक है। और पहले कितने थे? तो पहले सैंतालीस थे, इसमें पांच को पांच ऐड कर दिया गया है। वो कौन कौन सा पांच ऐड हुआ है? तो देखिए, शिक्षा पहले पहले राज्य सूची का विषय है, लेकिन इसे समवर्ती सूची में कर दिया गया है। वन, वन भी आपका पहले राज्य सूची का विषय था, इसको समवर्ती सूची में कर दिया गया है। जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन, ये भी आपका, ये भी आपका क्या था? ये भी पहले राज्य सूची का विषय था, अब इसे समवर्ती सूची में कर दिया गया है। उसी तरीके से अधीनस्थ न्यायालय का प्रशासन, ये भी पहले राज्य सूची का विषय था, इसको अब किसमें कर दिया गया है? तो संघ सूची में कर दिया गया है। माप एवं तौल, माप एवं तौल भी क्या है? तो इसको भी क्या कर दिया गया है? समवर्ती सूची में कर दिया गया है। और किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो बयालीसवें संविधान संशोधन। ये सीए का मतलब क्या होता है? सीएए का कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, इसको मैंने शॉर्ट में लिख लिखा है सीएए। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट यानी कि भारतीय संविधान संशोधन, यानी कि संविधान संशोधन अधिनियम इसे कहेंगे, ठीक। तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इन इन पांचों विषयों को किसमें कर दिया गया? तो समवर्ती सूची में शामिल कर दिया गया है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि किस किस संविधान संशोधन के द्वारा समवर्ती सूची में पांच विषयों को जोड़ा गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया है। इसको आप नोट करके लिख लीजिएगा, ठीक। और राज्य द्वारा और विवाह और विवाह विच्छेद, यानी कि जो शादियां होती है ना, मैरिज सर्टिफिकेट, अब आजकल क्या है कि शादी होने के बाद मैरिज सर्टिफिकेट बनवाना जरूरी हो गया है, ठीक। तो विवाह और विवाह विच्छेद यानी कि तलाक जो होता है वो भी किसका संबंध है, उससे वो भी किस विषय से संबंधित है, तो समवर्ती सूची का विषय है, ठीक। और बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा राज्य सूची यानी राज्य द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया, किसे, तो इस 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 पांचों अधिनियम को, यानी कि शिक्षा को, वन को, जनसंख्या को, अधीनस्थ न्यायालय का प्रशासन, मापतौल को समवर्ती सूची में किया गया है। और समवर्ती सूची में कौन कानून बना सकता है, तो केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं, ठीक है। अब आते हैं आईपीसी, यानी जो भारतीय दंड दंड संहिता होती है। जब आपने यूपीएसआई की तैयारी किया होगा तो मूल विधि आपने एक पढ़ा होगा, मूल विधि, तो उसी में आईपीसी सीआरपीसी आप लोग पढ़ते हैं। तो आईपीसी और सीआरपीसी का संबंध किससे है, तो समवर्ती सूची से है। अखबार एवं मैगजीन, जो आप लोग डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हैं ना, तो अखबार और मैगजीन भी आपका समवर्ती सूची से संबंधित है। किताब और विद्युत भी आपका समवर्ती सूची से संबंधित है। इसलिए सामाजिक आर्थिक नियोजन, आपसे पीसीएस एग्जाम में पूछा गया है कि सामाजिक और आर्थिक नियोजन निम्न में से किसका विषय है, किसका, किस सूची का विषय है, तो समवर्ती सूची का है, राज्य सूची का है, या संघ सूची का है, या अवशिष्ट सूची का है। तो याद रखेंगे सामाजिक और आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का विषय है, ठीक। तो ये हो गया हमारा सातवीं अनुसूची, ठीक। ये सूचियां थोड़ी लंबी हैं। अब हम लोग चलते हैं अपनी आठवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है, तो आठवीं अनुसूची जो है यह भाषा से संबंधित है। किससे संबंधित है, तो लैंग्वेज से संबंधित है। और पहले पहले भारत में कितनी भाषाएं थी, तो पहले भारत में चौदह भाषाएं थी। अब कितनी भाषाएं हैं, तो वर्तमान में बाईस भाषाएं हैं, ठीक है। और अलग अलग संविधान संशोधन के द्वारा इसमें भाषाएं ऐड हुई हैं, ठीक है। तो सबसे पहला संविधान संशोधन कब हुआ था, तो याद रखेंगे इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था। कब हुआ था, तो उन्नीस सौ सड़सठ में। डेट याद रखिएगा, इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा सबसे पहली भाषा जो ऐड की गई थी वह कौन थी, तो सिंधी थी, ठीक। उसके बाद से संविधान संशोधन होता है ठीक पचास साल बाद, यानी इक्कीसवें संविधान के ठीक पचास साल बाद संविधान संशोधन होता है इकहत्तरवां संविधान संशोधन। और इकहत्तरवां संविधान संशोधन कब होता है, तो इकहत्तरवां संविधान संशोधन होता है 1992 में, यानी 21 में 50 जोड़े तो कितना हो गया, इकहत्तर आया, ठीक। और इसके द्वारा तीन भाषाओं को जोड़ा गया है, कौन कौन सा, तो नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। किसको किसको जोड़ा गया, तो नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। इनको याद करने का ट्रिक क्या है, नमक।
नमक से याद करें, न से क्या हो जाएगा, नेपाली हो जाएगा, म से क्या हो जाएगा, मणिपुरी हो जाएगा, और क से कोंकणी हो जाएगा। यानी कि इकहत्तर, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा निम्न में से कौन सी भाषा नहीं जोड़ी गई है, तो आप ऑप्शन में दे देगा नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी और सिंधी। तो सिंधी जो आपकी भाषा है यह इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा नहीं जोड़ा गया है, यह इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है, ठीक है। और इसमें कौन कौन सी भाषाएं शामिल नहीं है, तो राजस्थानी शामिल नहीं है, अंग्रेजी भी शामिल नहीं है। याद रखिएगा अंग्रेजी शामिल, अक्सर लोगों को लगता है कि अंग्रेजी जो है आठवीं अनुसूची में शामिल है, तो नहीं, आठवीं अनुसूची में अंग्रेजी को शामिल नहीं किया गया है। और उसी तरीके से भोजपुरी भाषा जो पूर्वांचल में है ना, हम लोग के जैसे देवरिया का, मैं मैं देवरिया से हूँ, बनारस में भी बहुत सारे लोग भोजपुरी बोलते हैं, तो भोजपुरी भाषा को भी क्या किया गया है, आठवीं अनुसूची में दर्जा नहीं दिया गया है। तो <clears throat> ये मेन मेन भाषाएं हैं, राजस्थानी, अंग्रेजी और भोजपुरी, इन तीनों को भी आठवीं अनुसूची में जगह नहीं दिया गया है। अब आता है बावनवां संविधान संशोधन, 92 संविधान संशोधन, ठीक। तो देखिए इसको याद करने का क्या है कि 21 में 71 जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 92 आएगा। यानी कि बावनवें संविधान संशोधन ये कब हुआ था, तो 2003 में। डेट सबका याद रखना है। इक्कीसवां संविधान संशोधन कब हुआ है, तो 1967 में हुआ है। इकहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ है, तो उन्नीस सौ बानवे में हुआ है। 92वां संविधान संशोधन कब हुआ है, तो 2003 में हुआ है, ठीक है, बीजेपी की सरकार में। और इसमें चार भाषाओं को जोड़ा गया था, चार भाषाओं को। पहले में कितना जोड़ा गया था, तो पहली संविधान संशोधन में एक भाषा को जोड़ा गया। जब दूसरा संविधान मतलब दूसरा हुआ था इकहत्तरवां संविधान संशोधन, उसमें तीन को जोड़ा गया है। और जो तीसरी बार संशोधन हुआ है तो उसमें चार भाषाओं को जोड़ा गया है। कौन कौन सा, तो बोडो है, डोगरी है, मैथिली है और संथाली है। इन चार भाषाओं को जोड़ा गया है। इनको याद करने की ट्रिक क्या है, तो इनको याद करने की ट्रिक है एमबीडीएस, एमबीडीएस, ठीक है। एमबी जैसे एमबीबीएस है ना, तो बी की जगह पे क्या लगा देंगे, डी लगा देंगे। सेकंड बी की जगह पे डी लगा देंगे, यानी एमबीडीएस, यानी कि बोडो, डो, बोडो, <clears throat> डोगरी, ठीक है, बोडो, डिग्री और मैथिली, संथाली, ठीक है। तो इसको कैसे याद करेंगे, तो इसको याद करने का ट्रिक है, एम से क्या हो जाएगा, एम से मैथिली, बी से बोडो, डी से क्या हो जाएगा, डी से डोगरी और एस से संथाली, यानी एमबीडीएस, ठीक। तो आपसे आपसे आरओ, आरओ का जो पेपर हुआ था समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी 2021 में पूछा गया है कि बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा निम्न में से किस भाषा को शामिल नहीं किया गया है, तो उसमें ऑप्शन दिया था बोडो, डोगरी, मैथिली और मणिपुरी। तो याद रखिएगा मणिपुरी जो है यह इसको बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा शामिल नहीं किया गया है। तो देखिए दोस्तों, पढ़ाने के साथ साथ जहां जहां से क्वेश्चन बने हैं वो मैं आपको हिंट कर देता हूं ताकि आपको आइडिया लगता रहे कि हमें किस तरीके से भारतीय संविधान को तैयार करना है, ठीक है, ठीक है, ताकि आप कभी फ्यूचर में अगर आर ओ आर ओ का पेपर आए या बीओ का पेपर आए तो आप पेपर दे उसमें, तो आपको पता रहे कि किस तरीके से पॉलिटी हमें पढ़ना है, ठीक है।
चलिए अब हम लोग चलेंगे अपने अगले पे। हमारी अगली अनुसूची है नौवीं अनुसूची। नौवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो नौवीं अनुसूची को पहले, पहले संविधान संशोधन 1991 के द्वारा जोड़ा गया है। तो आपसे पहले ही क्वेश्चन पूछ लेगा, पहला ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि नौवीं अनुसूची को किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है? तो पहले, सबसे पहला जो संविधान संशोधन हुआ था 1991 द्वारा, इस, उस, उसी के द्वारा नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया है। और यह किससे संबंधित है? यानी कि नौवीं अनुसूची जो है यह किससे संबंधित है? तो यह भूमि सुधार से संबंधित है, ठीक है। और इसके तहत दो अनुच्छेद जोड़े गए, कौन? तो आर्टिकल 31 क्लॉज ए, क्या पढ़ते हैं इसको, मैंने बताया था पढ़ने का तरीका। तो आर्टिकल 31 क्लॉज ए, उसी तरीके से आर्टिकल 31 क्लॉज बी, ठीक है। ये दो, दो चीजें जोड़ी गई हैं, ठीक है। आर्टिकल 31 क्लॉज बी में क्या कहता है कि भूमि सुधार के कानून नौवीं अनुसूची में शामिल होंगे जिन मामलों पर कोर्ट हस्तक्षेप नहीं कर सकता। यानी कि आर्टिकल 31 बी कहता है कि नौवीं अनुसूची में जो जो भी भूमि सुधार कानून है उस पर कोर्ट का हस्तक्षेप नहीं होगा। लेकिन एक वाद आता है कोहिलो केस 2007, कोहिलो केस, तो क्वेश्चन कुछ पूछा गया आपसे पीसीएस में कि कोहिलो केस कोहिलो केस वाद किससे संबंधित है? तो नौवीं अनुसूची से संबंधित है। नोट करके कहीं लिख लीजिएगा कि कोहिलो केस, कोहिलो केस या कोहिलो वाद किससे संबंधित है? तो नौवीं अनुसूची से संबंधित है। और यह कब आया था? तो 2007 में हुआ था। और कोहिलो केस के द्वारा यह निर्णय दिया गया कि 1973 के बाद, 1973 के बाद नौवीं अनुसूची का कोई कानून आधारभूत ढांचे का अगर उल्लंघन करता है तब नौवीं अनुसूची को कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। यानी कि 1973 के बाद जो कानून बना है, मतलब भूमि सुधार से संबंधित, अगर वो आधारभूत ढांचे को क्या करती है, आधारभूत ढांचे का उल्लंघन करती है, तो ये क्या होगा, उसमें कोर्ट, कोर्ट क्या करेगी, कार्रवाई कर सकती है, ये है, ठीक है। और वर्तमान में उसमें कुल कितने कानून हैं? तो वर्तमान में अनुसूची में दो सौ चौरासी कानून है। याद रखेंगे इसको कि वर्तमान में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि नौवीं अनुसूची में वर्तमान में कुल कितने कानून हैं, तो दो सौ चौरानवे कानून है नौवीं अनुसूची में, ठीक। अब आते हैं हम दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो दसवीं अनुसूची दल बदल कानून से संबंधित है, ठीक। और दसवीं अनुसूची को किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो दसवीं अनुसूची को बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। और ये बावनवां संविधान संशोधन कब लाया गया था? तो उन्नीस में लाया गया था। ठीक, अगर आर्टिकल की बात करें तो दल बदल कानून किस आर्टिकल से संबंधित है? तो आर्टिकल 102 से संबंधित है। आपके कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है, हालांकि ये क्वेश्चन ज्यादातर पीसीएस एग्जाम में आया है कि दल बदल कानून निम्न में से किस आर्टिकल से संबंधित है, तो आर्टिकल 102 से संबंधित है। ठीक, जितनी मैं चीजें एक्स्ट्रा बता रहा हूं दोस्तों, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। इतना बेहतरीन नोट्स आपको पॉलिटी को शायद कहीं नहीं मिलेगा। एक एक चीज को एकदम पॉइंट वाइज चीजों में नोट किया गया है। इसी तरीके से नोट्स बनाएंगे, आपको कम समय में आपका नोट्स भी बन जाएगा और आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। आपको नोट्स खुद से ही बनाना है। ठीक, अब आते हैं दल बदल कानून क्या होता है, इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो दल बदल कानून वह कानून है जिसमें कोई संसद अपने लाभ के लिए पार्टी बदल लेता है। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि लोग, जैसे कि आपने यूपी में चुनाव देखा, यूपी में जो मुख्यमंत्री थे मतलब कि आदित्यनाथ योगी जी, ठीक, तो उनके साथ बहुत सारे लोग गठबंधन कर लिए, ठीक है, और गठबंधन करके सरकार बनाए। ठीक, बाद में क्या हुआ कि उन्होंने क्या किया, गठबंधन तोड़ के किसी, अभी देखिए बिहार में हुआ है ना, बिहार में नीतीश कुमार ने क्या किया, गठबंधन तोड़ दिया, और गठबंधन तोड़ के किसमें शामिल हो गए, तो उसमें शामिल हो गए जो उनकी पार्टी है लालू बिहार की, लालू लालू यादव की पार्टी, उस उसके साथ गठबंधन करके सीएम बन गए। ठीक है, तो इस तरीके के कानून में क्या होता है, दल बदल कानून होता है। लेकिन हालांकि वो दल बदल कानून के अंतर्गत नहीं आता, क्योंकि दल बदल कानून के भी कुछ सीमाएं हैं। ठीक है, तो दल बदल कानून क्या होता है, तो दल बदल कानून वह होता है जिसमें कोई संसद अपने लाभ के लिए पार्टी बदल लेता है तो उस उस पर यह कानून लगाया जाएगा। ठीक है, और उस संसद को हेड ऑफ हाउस के तहत के द्वारा हटाया जाता है। और ये हेड ऑफ हाउस कौन कहलाता है, तो ये जो हेड ऑफ हाउस होता है वह लोकसभा का अध्यक्ष होगा और विधानसभा का अध्यक्ष होगा। ठीक, देखिए तो क्या होगा, अगर मान लीजिए कोई सांसद है वह बीजेपी पार्टी से चुना जाता है और लाभ के कारण अगर वो बीजेपी को छोड़कर किसी और पार्टी को ज्वाइन कर लेगा तो उस पर दल बदल अधिनियम कानून लगा जाएगा और उसके द्वारा लोकसभा का जो लोकसभा का अध्यक्ष होगा वह क्या करेगा, वह उसे क्या करेगा, निलंबित कर देगा। यानी कि वह क्या करेगा कि उसे उस, उस, उस उसकी सांसदी जो है वो छिन जाएगी। ठीक है, और दो तिहाई से कम, इसमें एक संविधान संशोधन हुआ था, इक्यावनवां संविधान संशोधन कब हुआ था, 2003 में। इसमें कहा गया था कि दो तिहाई से कम सदस्य अगर दूसरी पार्टी में चले जाते हैं तो यह कानून लागू होगी। ठीक है, पहले यह प्रावधान कितना था, तो एक तिहाई था, लेकिन अब यह नियम बदला गया इक्यानवेवें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा, जिसमें यह कहा गया कि दो तिहाई से कम, अगर मान लीजिए किसी पार्टी में 400 400 सदस्य है, उसका दो तिहाई सदस्य, अगर दो तिहाई से कम सदस्य अगर पार्टी छोड़ के किसी अन्य पार्टी में चले जाएंगे तो दल बदल कानून लगेगा। और यदि कोई व्यक्ति अपनी पार्टी छोड़ देता है उस पर भी यह कानून लगेगा। ठीक, अब अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देता है, अगर मान लीजिए कि आप बीजेपी पार्टी के सदस्य हैं, बीजेपी पार्टी के सांसद हैं, सांसद हैं और बीजेपी के खिलाफ ही अगर आप वोट दे देंगे तो आपको क्या हो जाएगा, आप पे भी दल बदल कानून लग जाएगा। उसी तरीके से मनोनीत सदस्य छह महीने के बाद किसी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है तो भी आपका क्या होगा, दल बदल कानून लग जाएगा। छह महीने से पहले अगर पार्टी ज्वाइन कर लेंगे तो आप पे दल बदल कानून नहीं लगेगा, लेकिन अगर छह महीने के बाद आप कोई पार्टी ज्वाइन करेंगे तो आप पे दल बदल कानून लग जाएगा। निर्दलीय निर्दलीय उम्मीदवार जो किसी पार्टी का अंग नहीं, वो निर्दलीय जीता है, ठीक है, तो निर्दलीय उम्मीदवार पे भी क्या कर क्या होता है, निर्दलीय उम्मीदवार भी क्या होता है, किसी पार्टी को ज्वाइन कर लिया और उसके बाद से छोड़ेगा तो उस पर भी दल बदल कानून लग जाएगा। इतनी चीजें आपको याद रखना है। अब आते हैं हम ग्यारहवीं अनुसूची। ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो ग्यारहवीं अनुसूची को में किसके द्वारा जोड़ा गया है? तो ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन 1992 के द्वारा जोड़ा गया है और इसमें पंचायतों की शक्ति को लाया गया। यानी कि ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो पंचायत से संबंधित है, ग्राम पंचायत से, ठीक है। और इसमें कुल कितने विषय हैं? तो अगर आपसे विषय पूछेगा तो आप बताएंगे उनतीस विषय हैं। आपसे किसी एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, किसी एग्जाम में पूछा गया इसमें कि कि पंचायत में कुल कितने विषय हैं, तो पंचायत में कुल कितने विषय हैं, तो उनतीस विषय हैं। और आर्टिकल की बात की जाए तो सोलह आर्टिकल है, ठीक है। इसको याद रखना है कि पंचायती व्यवस्था में कुल कितने विषय हैं, उनतीस विषय हैं और सोलह आर्टिकल है। अब आता है बारहवीं अनुसूची। बारहवीं यानी कि लास्ट अनुसूची। बारहवीं अनुसूची को चौहत्तरवें संविधान संशोधन 1992 द्वारा जोड़ा गया है और बारहवीं अनुसूची का संबंध नगर पालिकाओं की शक्तियों में से संबंधित है। और नगर पालिका में कुल कितने विषय हैं? तो नगर पालिका में 18 विषय हैं। पंचायती राज्य में कितने विषय थे? तो 29 विषय थे, इसमें 18 है, ठीक। और यह किसके समय में लाया गया था? तो पीएम नरसिम्हा राव के समय में यह अनुसूचियां, मतलब ये दोनों अनुसूचियां जोड़ी गई थी तिहत्तरवीं और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। तो दोस्तों आज हम लोग कंप्लीट अनुसूची खत्म कर दिए, यानी अनुसूचियां अब आपकी खत्म हो गई। आप अगर लूसेंट पढ़ेंगे ना तो लूसेंट में इतनी डिटेल में आपको अनुसूचियां नहीं मिलेगी, लेकिन मैंने डिटेल में इसलिए पढ़ाया है ताकि आपके आने वाला एग्जाम, आप पीसीएस एग्जाम भी दे, आरओ आरओ एग्जाम दे, या बीओ एग्जाम है, या super tet दे, या vdo दे, कोई भी एग्जाम आपका अब इस अगर अनुसूचियों से क्वेश्चन आएगा तो अब आप अनुसूचियों से एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। इस तरीके से मैंने अनुसूचियां आज खत्म कर दी। कल हम लोग पढ़ेंगे प्रियम्बल।
प्रियम्बल यानी कि प्रस्तावना, इसी को उद्देशिका भी बोला जाता है। तो उद्देशिका को हम लोग कल देखेंगे, लेकिन उसके पहले आप ये दोनों वीडियो अच्छे से एक बार और देख लीजिएगा, ठीक है। इसके पहले हम लोग अनुसूचियों से संबंधित कुछ क्वेश्चन देखेंगे, कुछ क्वेश्चन देखें ताकि मैं ये भी तो देखूं कि आप पढ़ने के बाद तैयार भी कर रहे हैं कि नहीं। तो अनुसूचियों से मैं कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, उसके बाद से हम लोग प्रियम्बल स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। दोस्तों अगर वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा है तो प्लीज अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और वीडियो को लाइक जरूर करिए, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा सबको मिले, ठीक है, और सब लोग एक साथ सिलेक्शन लें, ठीक है। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।